नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी जीमेल पर या गूगल पर या कहीं पर भी अपनी मेल आईडी बना रहे हैं और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है Create A Gmail Address और साथ ही में लिखा हुआ है at the rate Gmail dot com या ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है बस आपको। तो यहाँ पे आपको क्या एंटर करना है, कैसे एंटर करना है, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। तो हम आपको इसे शुरू से करके बताते हैं, तो शायद आपने पहले के स्टेप फॉलो कर लिए होंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना नाम एंटर करना होता है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो यहाँ पे हमने अपना विकास वर्मा करा है। फिर नेक्स्ट करने के बाद आपको अपना बर्थडे या जेंडर सेलेक्ट करना होता होगा, तो वो भी हमने कर रखा है और आपने भी शायद कर रखा होगा। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब बारी आती है Create A Gmail Address की। तो यहाँ पे ये कहना चाहता है कि आप अपना एक Gmail Address क्रिएट करें। जैसे कि सबका एक यूनिक मोबाइल नंबर होता है, ऐसे ही सबका एक यूनिक Gmail Address होता है। एक Gmail Address दो व्यक्तियों के नाम पे नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको अपना एक Gmail Address बनाना होगा। तो कैसे बनाना है मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आप अपना नाम एंटर करें, जैसे कि मेरा नाम है विकास वर्मा। आप अपना नाम एंटर कर दीजिए, जैसे कि आपका नाम है पंकज कुमार, राहुल कुमार या राजू श्रीवास्तव या कपिल शर्मा, कुछ भी आप नाम यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने अपना नाम डाल दिया है, अपना ही नाम डालिएगा। फिर आपको अपने मोबाइल नंबर के छः डिजिट एंटर कर देने हैं। तो यहाँ पे हम जैसे कि आप अपने छः डिजिट एंटर करते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो शायद आपके पास ऐसा ऑप्शन आ सकता है। तो यहाँ पे आपको अपने पूरे के पूरे छः डिजिट एंटर करने हैं, जैसे कि सात आठ पाँच तीन जीरो आठ। हमने छः डिजिट एंटर करे हैं, आप ज़्यादा भी कर सकते हैं या पूरा मोबाइल नंबर भी कर सकते हैं। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और ये एक्सेप्ट हो जाएगा। तो शायद आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पे आप अपना नाम एंटर करें और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे आपको बिल्कुल भी स्पेस नहीं देना है, इसके बीच में बिल्कुल भी स्पेस मत दीजिएगा और सिर्फ नाम लिखिए और अपना यहाँ पर आप नंबर एंटर कर दीजिए। बाकी at the rate Gmail dot com पहले से लिखा होगा, आप इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें और यहाँ पे एक बार में एक्सेप्ट नहीं होता है तो नंबर चेंज करें।